नमस्कार आप देख रहे हैं जेनाई नूज, जेनाई नूज में आप सब का स्वगत बैराईश से बड़ी खबर चोरों ने लाखो रुपया की नगदी और जेवरात पर किया हाथ सब आपको बता दे खबर चनपुद बैराईश के थाना कोत वाली द्याद छेतर से हैं जहां पर चोरों के होशला लगातार बुलंद होने जा रहा है बीती रात मौला शुभीपूरा में चोरों ने कए घरों में चोरी करके लाखो रुपय की नगदी शमेत घर का शामान साफ कर दिया है पिडित लोगों ने कोत वाली द्याद में तैरीर दिये हैं पिडित के अनुशर चोरों लाखों की नगदी शमेत लाखों रुपया के जेवरात और शाडियों को उठा ले गए शूचना मिलने पर पुलिश मोके पर पोचा और जास में जुट गए घर्टना के लिया गया है घटना अनावरन के लिए टीमों का गठन कर दिया गया है जल्दी ही घटना का अनावरन कर दिया जाएगा आईए देखते अब्दुलकदिर की एक रिपोर्ट अज चोरी हुई है क्या है मामना कल साम को मेरी माता जी के तबियत है अचानक बिगड़ जाने की ओज़े से हमें गाउं जाना पड़ा और यहां असा परिवार ताला लगा के सब लोग गए और रात में साड़े तीन बजे करीब हमारे पड़ोसी दोरा बताया गया कि हमारे अज ताला काटा जा रहा था और खरबढ़ाट की आवाज हम लोगों ने देखा तो बाहर मतलब है कोई नहीं दिखा फिर देखा कि आपके मकान के सामने लाइट बंद है तो हम लोगों ने देखा कि हम मतलब आपके हां क्या है तो देखे कि ताला टुटा पड़ा है तो उ सब्सक्राइब करने के बाद पड़ोस बर्मा जी उनके हां भी ताला तोड़ रहे थे इतिफाक से वह लाइट बंद करने के चलते उनके हां जो मतलब बेल की बटन थी उसको प्रेस की वो लोग जगे तो जब बाहर आये तो मतलब उनको लगा कि कोई ताला काट रहा है तो प बाहर वो लोग निकलने की कोशिश के तो सभी धरों में बाहर से बेलन चड़ा हुआ था जिससे वो लोग नहीं निकल पाये तब तक वो लोग फरार हो चुके थे आज दिनांक 3.1.2021 की बीती रात्र को थाना कोटवाली देहाचेत्र के अंतरगत सूफिकुरा महला निवासी धर्विंद्र कुमार सिंग सनाफ राजगरन सिंग एवं सुनीर कुमार सनाफ विजेंद्र बहादूर के बंद माकान में अग्या चोरो दोरा रात्र में ताला त दोर कर घर का समान बर्तंग कपड़ा जिवराद चोरी कर लिया सूचना पर ततकाल थाना कोटवाली देहाच की पुलिस मौदे पर पहुंचकर फेल्ड मुमित बिलाकर आउश्यक कालवाई किया थाना कोटवाली देहाच में पंद्वा पंजीक्रत किया गया है साथी ही नि प्रिक्षट पियस कोटवाली देहाच एवन के ससाई पियस कोटवाली देहाच के नित्वत्त में दो टीमों का बशन घटना के अनवरा नहीं किया गया है जल्द ही घटना का अनवरा किया जाएगा